Hi guys and a warm welcome to Wrishalis Kitchen. आज हम व्रत की थाली की तीसरी रेसिपी देखने वाले हैं, जो फिर से एक कंप्लीट मील होने वाली है। उसमें दो पूरियाँ, एक सब्ज़ी और लस्सी रहने वाली है। तो सबसे पहले हम पूरी देखते हैं। तो दोस्तों ये आलू और राजगिरे के आटा की पूरी है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम दो बॉइल्ड आलू को अच्छे से मैश कर लेंगे और फिर हम इसमें लगभग एक टीस्पून रेड चिली फ्लेक्स डालेंगे और एक टीस्पून मैंने यहाँ पे तिल डाले हैं। अगर आप तिल नहीं खाते तो उसे मत डालिए, और थोड़ा सा नमक डाला है। और फिर हम इसको थोड़ा सा धनिया डाल के राजगिरा का आटा डालेंगे। तो लगभग मुझे यहाँ पे आधा कप और थोड़ा सा ऊपर राजगिरा का आटा लगा है। तो दोस्तों आलू के टाइप पे भी डिपेंड करता है कि इसमें कितना आटा लगेगा। अगर आपके आलू में ज़्यादा मॉइस्चर है तो थोड़ा ज़्यादा आटा लग सकता है। तो आप एक बार ऐसा चेक करके ही उसमें और थोड़ा आटा डालिए, क्योंकि थोड़ा उसे गूंदने के बाद अगर आपको वो हाथ में बहुत चिपक रहा है तो थोड़ा और आटा डाल के उसे फिर से गूंद लीजिए। तो दोस्तों इसकी पूरियाँ बहुत टेस्टी बनती है। उन्हें आप ऐसे भी खा सकते हो और दही के साथ भी खा सकते हो या फिर कोई सब्ज़ी के साथ भी खा सकते हो। फिर इसमें हम थोड़ा सा तेल डाल के इसको अच्छे से मिक्स करके एक पाँच दस मिनट के लिए साइड में रख देंगे। फिर दोस्तों एक दूसरे टाइप वाली जो पूरी है वो बहुत इजी है, सिमिलर ही है। उसमें हमें राजगिरे का आटा लेना है लगभग आधा कप, और उससे आधा जो है हमें अरारोट का पाउडर लेना है। फिर उसमें थोड़ा नमक और लाल मिर्च के जो फ्लेक्स है वो, और थोड़े से तिल अगर आप खाते हो तो, और उसमें थोड़ा धनिया पाउडर डाल के हमें सेम वे में इसे भी गूंदना है। बस ये है कि इसमें आलू हम लोग नहीं यूज़ कर रहे, उसके जगह अरारोट की पाउडर यूज़ करेंगे। दोस्तों ये भी पूरी बहुत अच्छी बनती है, बहुत टेस्टी बनती है, सॉफ्ट बनती है और इसे कोई भी व्रत के सब्ज़ी के साथ आप खा सकते हो। तो इसे सॉफ्ट गूंद लेना है और फिर इसे भी थोड़ा सा हम तेल लगा के पंद्रह बीस मिनट के लिए हम सेट होने के लिए डो को साइड में रख देंगे और फिर हम इसकी पूरियाँ बना के उसे तल लेंगे। दोस्तों और दो थाली की रेसिपीज़ भी है जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो उसे भी आप एक बार चेक कीजिए। फिर हम काजू लस्सी बनाते हैं। काजू लस्सी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे गाढ़ा दही लिया है जिसको मैंने फ्रीज़र में रखा था एक घंटे के लिए, सो that वो थिक हो जाए थोड़ा। तो सबसे पहले हम ये पंद्रह बीस काजू और हमें जितना मीठा चाहिए उस हिसाब से हम इसमें चीनी डालेंगे और उसे अच्छा पीस लेंगे, क्योंकि बाद में वो काजू फिर टुकड़े रह जाते हैं, इसलिए मैंने पहले दोनों को पीस लिया है। और फिर मैंने ये जो फ्रोज़न दही है इसको बहुत फ्रीज़ नहीं किया है, उसे डाल के इसको मिक्सी में घुमा लेना है। तो हमारी लस्सी भी बहुत अच्छी और गाढ़ी बनती है। फिर दोस्तों हम हमारी लास्ट रेसिपी पनीर की भुर्जी देखेंगे व्रत वाली। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे एक टेबलस्पून लगभग घी लिया है और हम घी में एक व्रत वाला तड़का लगाएंगे। बस हमें इसमें जीरा डालना है, थोड़ा सा जीरा डालेंगे आधा टीस्पून, और वो थोड़ा क्रैकल हो जाने के बाद हम उसमें जो है 3-4 हरी मिर्चियाँ स्लिट की हुई डालेंगे और थोड़ा सा जो है अदरक के जूलियंस डालेंगे। अगर आप अदरक नहीं खाते हो तो उसे मत डालिए। और इसे थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। और फिर हमारा जो क्रम्बल किया हुआ Paneer है, यहाँ पे 100 ग्राम Paneer है, तो वो मैंने इसमें डाला है और इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। और इसमें थोड़ा सा हमें बस नमक डालना है। नमक डालने के बाद फिर से इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये बहुत अच्छा बनता है दोस्तों। इसको हम कवर कर लेंगे और कवर करके कुक करेंगे 2-3 मिनट के लिए। 2-3 मिनट में ही हमारी जो भुर्जी है वो ऑलमोस्ट रेडी हो जाती है। तो इसे हम फिर से एक बार थोड़ा सा ऊपर नीचे करके इसमें धनिया के पत्ते डाल देंगे थोड़े और इसको फिर से मिक्स कर लेंगे। और जो इसकी टेस्ट अच्छे से बैलेंस करने के लिए हम इसमें थोड़ी सी खटास डालेंगे, तो उसके लिए मैं इसमें थोड़ा नींबू निचोड़ने वाली हूँ। तो बस एक, एक स्पून फुल इसमें जूस जाना चाहिए और हमारी जो भुर्जी है वो पूरी रेडी है यहाँ पे। तो दोस्तों हमारा डो जो है वो सेट हो चुका है। तो हाथ में थोड़ा तेल लगा के हम इसकी पूरी बनाएंगे ऐसे। अगर आप चाहें तो आप इसे बेल के भी बना सकते हो, लेकिन थोड़े क्रैकी एजेस आते हैं उससे, तो मैं इस तरह प्रेफर करती हूँ। फिर हम इसे हॉट ऑयल में डाल के फ्राई करेंगे। ये अच्छी फूलती है, आप यहाँ पे देख सकते हो, और ये बहुत अच्छी बनती है, सॉफ्ट भी बनती है ये पूरी। इसे थोड़ा सा हल्का हल्का प्रेशर दे के ही नीचे दबाना है, बहुत ज़्यादा नहीं। तो हमारी जो ये राजगिरा की पूरी है वो रेडी हो चुकी है। तो इसके बाद दोस्तों हम आलू राजगिरे की पूरी भी बना लेते हैं। उससे भी हमें सेम तरीके से बनाना है। हथेलियों में तेल लगा के इसे पैट करके बनाना है। इसे भी आप बेल के भी बना सकते हो। और अगेन इसे हम हॉट ऑयल में फ्राई करेंगे। ये पूरी बहुत टेस्टी लगती है। आप इसे ऐसा भी खा सकते हो, दही के साथ भी खा सकते हो और जो भुर्जी बनाई हमने उसके साथ भी खा सकते हो। देखिए ये एकदम फूल के आती है और इसी ब्राउन बन जाती है। तो हमारी पूरी रेडी है, भुर्जी रेडी है और हमारी लस्सी भी रेडी है। तो दोस्तों अब हम सर्व करते हैं। और ये पूरी प्लेटर बनाने के लिए हमें आधे घंटे से कम समय लगता है और बहुत टेस्टी भी बनता है ये और बहुत फटाफट बनता है। तो देखिए दोस्तों ये कॉम्बिनेशन भी बहुत अच्छा है। जो पूरियाँ है ये भुर्जी के साथ बहुत अच्छी जाती है और लस्सी जो है ये एडिशनल हमारा पेट एकदम फिल कर देता है। तो आप लोग ज़रूर ये रेसिपी बनाइए और मुझे ज़रूर बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसे लगी। और मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाइए अपडेट्स के लिए। Thank you.